Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं irshad और आप देख रहे हैं surnagar चैनल। और आज हमारे साथ मौजूद हैं
sehar. हाय एवरीवन, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे।
जी जी दोस्तों, आज फिर हम आपके सामने मौजूद हैं एक नई वीडियो के रिएक्शन के लिए। हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, उन्होंने ये हमें कमेंट्स भेजा था और रिक्वेस्ट भेजी थी कि इस वीडियो पर ये रिएक्शन दें, जिनका नाम है आनंद जसवाल। इन्होंने रिक्वेस्ट भेजी थी, हम उस, उनकी रिक्वेस्ट के हवाले से ये एक वीडियो का रिएक्शन दे रहे हैं और बहुत शुक्रिया उनका कि उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी और बड़े प्यारे हमारे दोस्त हैं। और चलते हैं पहले वीडियो की जानिब।
वीडियो की तरफ।
जी तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की जानिब। वीडियो का टाइटल है first time a country has done this 100 billion dollar. तो देखते हैं इस वीडियो में क्या है, चलते हैं वीडियो में।
नमस्कार and I welcome you all to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now बहुत अच्छा लगता है कि अगर कोई कार्य दुनिया में इससे पहले कभी हुआ ना हो और फिर आपका देश दुनिया को लीड करे, पहला कंट्री बने टू do this, और भारत ने यही करके दिखाया है। पहली बार हमने देखा है कि इतिहास में एक देश ने 100 Billion dollars का remittence पुल किया है। यहाँ पर आप देख पाओगे world bank ने प्रेडिक्शन कर दी है कि जो इनके सामने डेटा आ रहा है ना, तो उसके हिसाब से कुछ ही महीनों में ये बात ऑफिशियल हो जाएगी कि इस साल india को टोटल 100 Billion डॉलर के रेमिटेंसेस मिलने वाले हैं। 25% हायर देन एफडीआई इनफ्लोज। जितना फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा उतने तो रेमिटेंसेस आ रहे हैं हमारे देश में। यहाँ पर आप देख पाओगे indian माइग्रेंट्स ने 100 Billion डॉलर भेजे हैं भारत में और पूरी दुनिया इसको कवर कर रही है। यहाँ पे आप देख पाओगे सीएनएन का आर्टिकल है, India on track for a record 100 billion dollar remittance. अब दुनिया भर में ना ये टॉपिक कवर इसलिए भी किया जा रहा है क्योंकि india के आसपास के जो देश हैं उनके रेमिटेंसेस कम हुए हैं, वेरास india के remittence पिछले साल जो 89 Billion dollars के आसपास थे, अब ये बढ़ के 100 Billion dollars होने वाले हैं। और हाँ, वैसे मैं आपको पहले बता चुका हूं, मगर remittence वो पैसा होता है जो भारत के वर्कर्स भारत से यूएस, सऊदी अरेबिया, यूरोप में जाकर जो पैसा कमाते हैं और वापस भेजते हैं अपने देश में, उसको हम कहते हैं remittence. तो 100 Billion dollars वापस देश में आ रहे हैं। और सबसे ज्यादा पॉजिटिव बात यह है कि अब ना ये पैसा सिर्फ सऊदी अरेबिया, यूएई से नहीं आ रहा। नहीं तो हिस्टोरिकली हमको ये लगता था कि जी india के लोग बाहर जा रहे हैं तो वही होगा, गल्फ कंट्रीज में काम करेंगे। नहीं, इस बार एक ट्रेंड में चेंज देखा गया है। भारत की निर्भरता गल्फ कंट्रीज पर अब उतनी नहीं रही जितनी एक टाइम पर हुआ करती थी। अब जो remittence भारत में आ रहा है ना, ये लो स्किल्ड वर्कर्स का नहीं आ रहा, ये लेबर का नहीं आ रहा कि जी बाहर गए लेबर किया। अब जो पैसा आ रहा है ये आ रहा है हाई स्किल्ड वर्कर्स का, जो इंडियंस बाहर जाकर बड़ी कंपनियां संभाल रहे हैं, मैनेजेरियल रोल संभाल रहे हैं, वो जो परसेंटेज है अमाउंट का लगातार बढ़ता जा रहा है। और यहाँ पे आप देख पाओगे world bank की रिपोर्ट में ये लिखा है कि 2022 साल भारत के लिए रहेगा यादगार, क्योंकि remittence फ्लोज ये 100 Billion dollars पहुंच जाएंगे। पिछले साल थे 89 Billion dollars और ये एक 12% का उछाल है। और आगे उन्होंने ये भी ऐड किया है कि मेन बात ये रही गई है कि गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के बजाय इस बार रेमिटेंसेज आए हैं यूएसए से। और सबसे इंटरेस्टिंग बात देखिए, पिछले कई सालों से India का टॉप remittence सोर्स रहा है, मतलब कि वो देश जहां से indian सबसे ज्यादा पैसा कमाकर वापस लाते हैं भारत में, वहां पर नंबर वन था यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। अब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को बीट कर दिया है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने। तेईस परसेंट remittence आने वाला है यूएसए से। तो आप एक बार सोच कर देखो, तेईस Billion डॉलर हमारे वर्कर अमेरिका में जाकर वापस India में लेकर आएंगे। इस सब के अलावा ये भी जान लो कि यूएस ऑफिशियल ने कहा था कि दो हज़ार इक्कीस में ना India US bilateral trade one hundred sixty billion dollar था, अगर आप गुड सर्विस दोनों को ऐड कर लो तो। यूएस India की जो इंपॉर्टेंस है ना एक दूसरे के लिए इकोनॉमिक फ्रंट पे, स्ट्रेटेजिकली क्या होता है वो अलग बात है, डिफेंस को लेकर क्या होता है वो अलग बात है, मगर इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से India लगातार एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्टनर बनता जा रहा है यूएसए का। और इससे एक बात ये भी दिखती है कि India में आज के समय हम एजुकेशन ऐसी दे रहे हैं हमारे लोगों को कि हमारे लोग अब सीधा यूएस यूके में जाकर तीन चार साल रहते हैं और लाखों इवन करोड़ों रुपए भी काफी बार इकट्ठा लेके आते हैं हमारे देश में वापस। आप सिर्फ इसी पॉइंट को देख लो कि पिछले पांच साल में ना यूएस यूके सिंगापुर से हमारे जो रेमिटेंसेस थे ये छब्बीस परसेंट से बढ़ के हो गए छत्तीस परसेंट। वेरएस जो हमारे remittence आते रहे सऊदी अरेबिया, कतर, ओमान वगैरह से, ये चौवालीस से कम होकर हो गए हैं अब अट्ठाईस परसेंट ऑफ द टोटल remittances. तो ट्रूली ये एक युग का अंत हो रहा है गल्फ कंट्रीज पर। अब हम उतने डिपेंडेंट नहीं है रेमिटेंसेस के लिए जितना एक टाइम पर हुआ करते थे। और India की जो ये सौ Billion डॉलर्स वाली अकॉम्प्लिशमेंट है ये स्पेशल इसलिए भी लगती है क्योंकि India के आसपास के देश आप अगर देखो तो वहां पर बुरे हाल है। world bank की रिपोर्ट हमको ये बताती है कि जो रेमिटेंसेस बांग्लादेश को मिले हैं ना इस बार, ये एक Billion डॉलर्स कम हो चुके हैं। पिछले साल बांग्लादेश को मिले थे बाईस Billion डॉलर, इस बार मिले सिर्फ इक्कीस Billion डॉलर। पाकिस्तान को आप अगर देखो तो पिछली बार मिले थे इकतीस Billion डॉलर, इस बार मिले उनतीस Billion डॉलर। श्रीलंका का तो देखिए बहुत बुरा हाल है, पिछले साल इनके पास आए थे पाँच पॉइंट पाँच Billion डॉलर्स, इस बार तो तीन पॉइंट छह Billion डॉलर्स आए हैं। अब India और पाकिस्तान का जो केस है बहुत ही इंटरेस्टिंग है। कई लोग यहाँ पर ऐड करते हैं जी India के सौ Billion डॉलर के रेमिटेंसेस इसलिए हो गए क्योंकि हाल ही में रुपी की डेप्रिसिएशन हुई है, रुपी की पिटाई हो गई है, रुपी की वैल्यू गिर गई। तो जो लोग अमेरिका में थे, यूएस में थे, उनके पास जो पैसा था उन्होंने कहा कि ये भेज दो India में, उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। क्योंकि अगर आपके पास डॉलर्स में पैसा है और डॉलर स्ट्रांग होता जा रहा है, रुपी वीक होता जा रहा है, तो बहुत परफेक्ट टाइम है India में पैसा वापस भेजने का। अब देखो ये बिल्कुल indian रुपी के साथ हुआ और कुछ हद तक आप कह सकते हो कि indian रुपी की जो डेप्रिसिएशन हुई है उसने रोल प्ले किया है 100 Billion डॉलर को रीच करने में। मगर पाकिस्तान का केस अगर हम देखें तो अलग पिक्चर दिखती है। indian रुपी से कई गुना ज्यादा गिरा है पाकिस्तान का रुपी। मगर इंटरेस्टिंग बात देखिए, पाकिस्तान के रेमिटेंसेस जो थे इकतीस Billion डॉलर पिछले साल, अब गिर के हो चुके हैं उनतीस Billion डॉलर। और इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात यह है, world bank ने खुद कहा है कि इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तानियों ने अपने देश से बाहर जाकर पैसा कम कमाया है। पैसा इन्होंने ऑलमोस्ट जितना पिछले साल कमाया था उतना ही कमाया है, मगर जो पाकिस्तान की सरकार है, जो इनके यहाँ तंत्र है, उस पर लोगों का विश्वास इतना ज़्यादा कम हो गया है कि अब ना लोग हवाला के जरिए, इलीगल फंड्स के जरिए, मतलब आप कह लीजिए गलत तरीके से वापस पैसा भेज रहे हैं पाकिस्तान में, क्योंकि लोगों को भरोसा ही नहीं है कि अगर सरकारी मेथड से या फिर सरकारी बैंक से पैसा वापस भेजेंगे तो क्या ये पैसा सेव रहेगा या नहीं रहेगा। क्योंकि रिसेंटली अगर हम देखें पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल क्राइसिस आया है, जिस तरीके से आर्मी चीफ पर आरोप लगे, जो इनके फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान, इन्होंने काफी बार आर्मी के अगेंस्ट स्टेटमेंट दी। एक बार को जो लोग बाहर बैठे थे पाकिस्तान के, उनको डर लग गया कि जी मार्शल लॉ ना लग जाए, कुछ प्रॉब्लम ना आ जाए, तो इसलिए कई लोगों ने इलीगल तरीके से भी पैसा भेजा है। इसलिए पाकिस्तान के जो रेमिटेंसेज हैं ये 31 Billion डॉलर से घटकर 29 Billion डॉलर्स हो गए। अब यहाँ पर आप कहोगे अच्छा ठीक है, तो ये जो 100 Billion dollars India के भी दिख रहे हैं ये ऑफिशियल नंबर है जो मतलब बैंक्स के जरिए ट्रेसेबल है। जी हाँ, ये ऑफिशियल नंबर है, इस पर सरकार टैक्स भी लगा सकती है। सरकार भी ऐसा नहीं है कि सारा पैसा चलो भैया आ गया और लोगों के पास चला गया, हमें क्या। ये जो remittence है इसका कुछ परसेंटेज सरकार को भी जाता है टैक्स के रूप में। और अभी आगे बताया जा रहा है कि भविष्य में India के रेमिटेंसेस 110 से लेकर 120 Billion डॉलर भी हो सकते हैं, क्योंकि रीजन ये है रुपी की डेप्रिसिएशन अभी माना जा रहा है थोड़ी सी और होगी। रुपी एक बार को 85 का मुखड़ा दिखाकर वापस हो सकता है कि स्ट्रांग हो, मगर 85 के आसपास चला जाएगा, ऐसा बहुत सी रिपोर्ट्स क्लेम कर रही हैं। मगर इसकी एक पॉजिटिव साइड आप यही कह लीजिए कि remittence लगातार भारत में बढ़ता जाएगा, भारत में जो फैमिलीज है इनकी परचेजिंग पावर बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, हमारी इंडस्ट्री के लिए अच्छा है। आप यही मान लीजिए लोगों के हाथ में 100 Billion डॉलर आ गए। हमारी जो बहुत सारी कंपनीज हैं, कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, वेरियस और टाइप की कंपनीज हैं, सब लोग देखेंगी कि हमारा कस्टमर स्ट्रांग हो रहा है। इन द फ्यूचर India में बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी। और एक बार अगर हम भारत के रेमिटेंसेस को दुनिया के बाकी देशों से कंपेयर करें तो India की अकॉम्प्लिशमेंट और स्पेशल लगती है, क्योंकि India के आंकड़ों के आसपास कोई देश नहीं आता। मैक्सिको देख लो 60 Billion डॉलर, मगर मैक्सिको याद रखिएगा बॉर्डर शेयर करता है यूएसए के साथ, तो लगातार आराम से वहां पे लोग जाते हैं, काम करते हैं, तो मैक्सिको को बड़ा एडवांटेज है। तब भी आप देख लो कि India से कितना जरा पीछे है, 40 Billion डॉलर पीछे है मैक्सिको। चाइना हमसे 49 Billion डॉलर पीछे है। फिलीपींस, इजिप्ट, पाकिस्तान और बांग्लादेश ये 40 Billion डॉलर भी क्रॉस नहीं कर पाए। और जिस तरीके से बांग्लादेश आगे बढ़ रहा है ना, मैं आपको ये बता दूं, कोई बड़ी बात नहीं है कि बांग्लादेश आराम से पाकिस्तान को सरपास कर देगा remittence के मामले में भविष्य में। इवन दो पाकिस्तान की आबादी 22 करोड़ है, तो ये एक बहुत बड़ी अकॉम्प्लिशमेंट होगी बांग्लादेश के लिए जब ये बीट करेंगे पाकिस्तान को। तो ओवरऑल देखिए ये बहुत ज़्यादा एक पॉजिटिव साइन है और इससे थोड़ा बहुत आप कह लीजिए रुपये की स्टेबलाइजेशन में भी हेल्प मिलती है, क्योंकि ये जो remittence वाले लोग हैं ये बेसिकली अपना डॉलर मार्केट में बेचकर रुपी परचेज कर रहे होते हैं, तो रुपी की डिमांड भी ये लोग बढ़ा रहे हैं। तो हर लिहाज से आप अगर देखें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी डेवलपमेंट है ये। और फाइनली सिंस आज के समय जी ट्वेंटी काफ़ी news में है, जो जी ट्वेंटी की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी India ने अभी अपना जो लोगो है ये डाल दिया है। तो आपको बताना है कि जी ट्वेंटी आखिर शुरू कब हुआ था, जी ट्वेंटी एस्टैब्लिश कब हुआ था। एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, एक हिंट मैं आपको ये दे देता हूँ कि इंडिया होस्ट करेगा एटीन्थ जी ट्वेंटी समिट। तो ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन 1995, 1999, 1985 या फिर 2007। जी ट्वेंटी एस्टैब्लिश कब हुआ था? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। सही आंसर मैं नहीं दूंगा, जो लोग सही आंसर करेंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही आंसर क्या है।
जी sehar, देखा आपने कि इंडिया जो है ना फर्स्ट जो है ना वो मुल्क बन चुका है।
बिल्कुल।
100 Billion डॉलर जो है उन्होंने जो है ना जनरेट किया है। remittence जो है उनका 100 Billion डॉलर तक पहुंच गया, जबकि पाकिस्तान, बांग्लादेश और मैक्सिको जो है वो बहुत पीछे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
और ये एक वजह ये होती है कि जो लोग बाहर जाते हैं, बाहर जाके काम करते हैं, मुख्तलिफ़ कंपनियों में मुख्तलिफ़ जॉब्स करते हैं, कुछ लोग अपना बिज़नेस भी स्टार्ट कर देते हैं, तो उनका जो पैसा, वो जो पैसा वहाँ से पाकिस्तान या इंडिया में जो भेजते हैं, अपने मुल्क में भेजते हैं जो भी, तो वो पैसा जनरेट जो है इंडिया में सबसे ज़्यादा हुआ है, जो कि जिसकी कि मालियत 100 Billion डॉलर है।
हम्म। जो पाकिस्तान में आता है या फिर किसी भी, हाँ। अच्छा।
और 100 Billion डॉलर कोई कम नहीं होते, बहुत ज़्यादा होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
और जब पैसा वो डॉलर को बेच कर जो है ना पैसा ख़रीदा जाता है, तो जिस मुल्क का वो पैसा परचेज़ किया जाता है, तो वो लाज़मी बात है जब वो अगर ये एक लाख डॉलर भेजेगा तो लाज़मी बात है उसका जो है ना वो कुछ ना कुछ टैक्स तो कटेगा ना, तो कैश टैक्स कटेगा तो लाज़मी मुल्क को फ़ायदा होगा, गवर्नमेंट को फ़ायदा होगा और मुल्क जो है चलता है, तरक्की करता है।
हम्म। हम्म। टैक्स होता है। हम्म। मतलब वो मुल्क अ, तरक्की कर रहा है। हम्म।
लाज़मी बात है कि जब पैसे आएंगे तो पैसे आएंगे तो मसाइल बढ़ेंगे ना, अपने मसले मसाइल जो है ना वो हल करते हैं।
बिल्कुल। सही।
जैसे कि अभी हमने लास्ट वीडियो में हम देखा था कि वो उन्होंने रोड मिनिस्टर जो है वो रोड बना रहे हैं, रेलवे का मिनिस्टर रेलवे की गाड़ियों को जो है अपग्रेड कर रहे हैं, एयरपोर्ट बन रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो इसकी वजह ये कि इनके पास पैसे कंजप्शन पैसों की ये ज़्यादा है, कहीं ना कहीं से पैसे आ रहे हैं।
हम्म।
कभी जो है ना वहाँ से रोड बन रहा है, उसका चुंगी नाका से पैसे आते हैं, उससे उससे जो है ना मुल्क चल रहा होता है।
हम्म। हम्म।
तो तरक्की वही मुल्क करते हैं जहाँ पर के जिनके वर्कर अच्छे होते हैं, जो वर्कर अपने जो है ना फैमिली को सपोर्ट करते हैं, फिर रोज़गार के मौक़े मिल जाते हैं उन लोगों को और काम होता है इस मुल्क में। जिस मुल्क में तरक्की आती काम हो रहे होते हैं तो उसमें रोज़गार तो खुद ही खुद ब खुद ही आता है।
हम्म। जी बिल्कुल, और तरक्की भी होती है जी।
और यही वजह है कि इंडिया में जो है ना अदर्स कंट्रीज़ के जो लोग हैं वो भी आके काम कर रहे हैं, और अदर्स कंट्रीज़ के लोगों ने जो है वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर दी है, उसकी वजह से भी इंडिया के जो लोग हैं उनको जो है ना अपना रोज़गार मिल रहा है।
हम्म।
तो ये एक था कि पाकिस्तान उसमें बहुत पीछे है, सर फहरिस्त नहीं है, बहुत ही पीछे है।
हम्म। हम्म।
और बांग्लादेश भी 21% पर है, पाकिस्तान 29% पर, 31% पर है, I think मेरे ख्याल में इतना ही है। और आप ये देखो कि पाकिस्तान के पास भी पैसे तो आते हैं, लेकिन वो जो है हवाले के तवस्सुत से किसी और तवस्सुत से ना पैसे जो है ना भेज देते हैं कि भाई जैसे यहाँ पर मामू रहते हैं और वहाँ जो है चाचा रहते हैं, तो चाचा को वहीं पैसे पकड़ा दिए और मामू से पैसे ले लिए, ठीक है ना।
हम्म। हाँ बिल्कुल। बिल्कुल।
तो वो इस तरह जो है पैसे भेजते नहीं हैं, अपना टैक्स भी बच जाता है उनका और वो पैसे भी उनके जेब में रहते हैं।
हम्म।
लेकिन इस तरह नहीं होना चाहिए, पाकिस्तान गवर्नमेंट को जो है फ़ायदा पहुंचाना चाहिए ताकि मुल्क जो है पहले ही खसारे में और ये भी जो है तरक्की करे।
हम्म। हम्म।
लेकिन इंडिया जो है आप ये देखो कि वहाँ के वर्कर इतने ज़्यादा जो है तादाद में बाहर गए हुए हैं, यूएई में और अपना जो है सऊदी अरबिया में।
बिल्कुल।
अब तो ये कि पहले तो ये कॉन्सेप्ट था कि तीन मुल्कों में ज़्यादा जाते थे, लेकिन अब जो है यूएसए और ब्रिटेन के वज़ीर आज़म ने भी अभी हाल ही में ऐलान किया था कि अभी तीन हज़ार वर्कर जो है मुझे चाहिए, जो बड़ी पोस्टों पर जा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
पहले तो ये था ना कि भाई लेबर में जा रहे हैं तो चलो मजदूरी कर रहे हैं या कोई इलेक्ट्रिक का काम कर रहे हैं या कोई और काम कर रहे हैं, लेकिन अब जो जा रहे हैं वो अपर मैनेजमेंट में जा रहे हैं।
हाँ।
यही एक वजह है कि हर जगह पर जो है इंडिया की जो वर्कर हैं वो नज़र आ रहे हैं और बड़ी बड़ी पोस्टों पर हैं, जैसे कि सुंदर पिचाई जो है गूगल के सी हैं और बड़ी बड़ी पोस्टों पे जो है ना indian जो है पहुंच चुके हैं और अपने मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं और बड़ा अच्छा काम करते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो जब काम अच्छा करेंगे तो उनकी तारीफ़ भी होगी और कंपनियों को ऐसे वर्कर चाहिए होते हैं जो उनकी कंपनियों में चार चांद लगा दें, तो उनमें चंद एक नाम जो है सर फहरिस्त हैं।
हम्म। हम्म।
यही एक वजह है कि इंडिया में अगर सौ बिलियन डॉलर आ रहे हैं और हो सकता है कि इस अगले साल जो इससे भी ज़्यादा हो जाएँ।
हम्म।
और जी ट्वेंटी में भी जो है ना प्रेसिडेंट प्रेसिडेंसी जो है उनको मिल चुकी है, सदारत मिली है वज़ीर आज़म मोदी जी को, इंडिया इंडिया को।
हम्म।
तो हर जगह पर कहीं ना कहीं जो है कामयाबी के रास्ते जो है खुलते चले जा रहे हैं और आने वाले दिनों में जो है ना दुनिया जो है इंडिया आएगी और वहाँ जाके काम करेंगे।
हम्म।
मेरी तो मैं कुछ जो चीज़ें एक तजज़िए के हिसाब से जो है ना यही नज़र आ रहा है कि वहाँ पर इस तरह के काम होंगे।
बिल्कुल।
तो दोस्तों आपने देखा कितनी ज़बरदस्त ये वीडियो और ये खुशी की बात है कि इंडिया जो इतनी तरक्की कर रहा है। हमें इस बात पे भी खुश होते हैं कि भाई चलो हमारे पड़ोसी मुल्क हैं और वो आगे बढ़ रहे हैं और हमें भी चाहिए कि हमें भी अपने मुल्क की तरफ देखना चाहिए और अपने मुल्क अपने लोगों को जो है तरक्की की तरफ गामज़न करना चाहिए।
जी बिल्कुल।
नए प्रोजेक्ट स्टार्ट करके ईमानदारी से और और जिद्दत के साथ जो है ना काम करना चाहिए मिलजुल के।
बिल्कुल।
इसके साथ ही मुझे और sehar को इजाज़त दें, लेकिन sehar ने कुछ बोला नहीं है तो मेरा दिल चाह रहा है कि मैं sehar से कुछ तो कुछ बुलवाऊँ। तो अब आप कुछ भी बोल दें, भले वो गाने की सूरत में है, भले वो जो है शायरी की सूरत में या किसी और सूरत में।
तो अर्ज़ <laughs> तो अर्ज़ किया है डॉक्टर साहब, ज़िंदगी इम्तिहान से गुज़री, कैसे कैसे गुमान से गुज़री।
irshad जो खुद हो। हम्म। हम्म।
ज़िंदगी इम्तिहान से गुज़री, कैसे कैसे गुमान से गुज़री। बंद थे जिसके दरवाजे सभी, उम्र ऐसे मकाम पे गुज़री।
ओए होए क्या बात है, उम्र ऐसे मकान पर गुजरी। तो दोस्तों ये थी sehar और इनकी शायरी की सुबह की सैर की तरह ही है कि भाई आपने सुनी, आप अपने कमेंट से ज़रूर बताइएगा। मुझे तो बड़ा अच्छा लगा इनका ये शेर, ज़िंदगी इम्तिहान में गुजरी, कैसे कैसे मकान में गुजरी, और बनते जिनके मकाम में गुजरी, बनते जिनके दरवाजे सभी
मकाम। जी, उम्र ऐसे मकाम पे गुजरी।
मकाम में गुजरी। वाह क्या बात है। तो दोस्तों इसके साथ ही मुझे तो इजाज़त दें और नेक्स्ट किसी, हाँ यानी कि हमें हमें इजाज़त दें, हमें इजाज़त दें।
sehar को भी इजाज़त दें, आप मुझे छोड़ के कहाँ जाएंगे? हमें इजाज़त दें, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे।
<laughs> बिल्कुल फिर मुलाकात।